प्रदीप जी, यदि बात करें तो अभी प्याज की आवक हमारे पास किस तरह की हो रही है और क्या कुछ प्याज के दाम अभी वर्तमान में चल रहे हैं?
देखिए, प्याज की आवक अभी लोकल माल जो है वो तो इस साल थोड़ा सा कम है, फसल डैमेज हो गई थी किसानों के खेतों में, उसके कारण से हमारी जो लोकल प्याज होती है उसकी मात्रा 50 परसेंट तकरीबन है उसकी आवक। मतलब समझ लीजिए आज हमारे यहाँ पचास हज़ार अगर मंडी में आवक है तो मान लीजिए दस से बारह हज़ार कट्टे लोकल प्याज है, बाकी तीस से चालीस हज़ार पैकेट जो है वो बाहर की प्याज है, वो खंडवा और आपकी महाराष्ट्र की प्याजें हैं।
अभी वर्तमान में दाम कितना चल रहा है प्याज का?
दाम अभी जो स्टॉक में जा सकती है, जो बिल्कुल बे बेरोग की प्याज है जिसमें कोई बीमारी वगैरह नहीं है, वो प्याज स्टॉक वाली पंद्रह रुपये से लेके सोलह सत्रह रुपये तक बिक्री है।
और यदि हम बात करें तो आने वाले समय में हमारे पास किस तरह की संभावनाएँ आवक को लेकर के हैं और डिमांड किस तरह की हमारे पास?
देखो, अभी तो डिमांड ऐसा है कि जहाँ पे लोडिंग में मंडी से माल जाके कहीं खपत होना है तो वो तो पड़ता आ नहीं रहा है, लेकिन जो स्टॉक करना है उन लोगों को प्याज अगर अच्छी दिख रही है तो वो कुछ भी ऊंचे भावों पे खरीदी कर रहे हैं, क्योंकि उनको स्टॉक करना है, कहीं से पैसा नहीं बनाना है। तो स्टॉक करने के लिए अभी जो बाज़ार में है पोजीशन, इस पोजीशन में माल स्टॉक वाला जा रहा है, लेकिन अगर स्टॉकिस्ट अगर चुप बैठ जाएं तो आज ही बाज़ार में दो तीन रुपये चार रुपये किलो तक का बाज़ार रिवर्स हो सकता है।
और यदि बात करें तो हर समय प्याज जो है ऐसी स्थिति में भी आ जाता है कि कभी-कभी सरकारें भी प्याज के कारण गिर जाती है, बहुत ज़्यादा दाम जो है जो प्याज के हो जाते हैं। इस बार क्या इस तरह की कोई संभावना बन रही है या फिर प्याज के दाम जो है वो कम ही रहेंगे?
नहीं, ऐसा नहीं है। जब अगर मान लो पंद्रह सोलह सत्रह रुपए की प्याजें स्टॉक कर रहे हैं तो ये स्टॉक जो करता है व्यक्ति, इसके ऊपर काफ़ी खर्चा लग जाता है। खर्चा लगने के साथ में उसमें डैमेज हो जाता है, कुछ माल का वजन कम हो जाता है, सुकत हो जाता है। तो आज अगर अपन मोटा मोटी अगर देखें कि सोलह सत्रह अठारह रुपए की प्याजें अगर स्टॉक में रखी है तो ये पच्चीस तीस रुपये तक बिकती है, तो कोई फ़ायदा स्टॉकिस्ट को नहीं मिलता है। पर लोग टेंडेंसी में रख रहे हैं कि प्याज इस साल पैदावार कम है तो इसके कारण से हो सकता है हमको अच्छे भाव ऊंचे भाव मिलें, इस लालच में लोग रख रहे हैं।
प्याज के export और import को लेकर के क्या स्थिति हमारे यहाँ बनती है और क्या वर्तमान में स्थिति हम देख रहे हैं?
export और import अब पूरा गवर्नमेंट के हाथ में है। इसमें पिछली बार भी कई बार उन्होंने export खोल दिया और खोलते से ही बाज़ार में थोड़ा सा तेज़ी आ गया तो फिर उन्होंने रोक दिया। इस तरह से पिछली बार भी व्यापारियों को नुकसान हुआ है। तो गवर्नमेंट तो यही चाहती है कि भाई दाम नहीं बढ़े, मतलब एक आ, लिमिट के बाद गवर्नमेंट कंट्रोल करती है भावों को, क्योंकि इससे सरकार पहले भी कई बार सरकार खतरे में आ चुकी है, तो इसके कारण से सरकार की इस पर पैनी निगाह है।
हम बात करें तो इंदौर में कहाँ कहाँ से प्याज आती है और किस तरह की प्याज हमारे पास हमारे पास आती है?
इंदौर में लोकल प्याज तो सौ डेढ़ सौ किलोमीटर तक एरिया से आती है। बाकी अभी जो हाल फ़िलहाल आ रहा है, किसान भी माल को रख रहे हैं, किसानों के खेतों से काफ़ी लोग स्टॉकिस्ट जो है वो ऐसा कैसे ही खरीद के डायरेक्ट रख रहे हैं। अभी जो हाल फ़िलहाल हमारे यहाँ पे अगर पचास हज़ार कट्टों की आवक है तो मान के चलिए तीस हज़ार कट्टे, पैंतीस हज़ार कट्टे तो बाहर की प्याजें हैं, उसमें महाराष्ट्र और खंडवा ये दोनों की प्याजें हैं। मतलब मान के चलिए बीस से पच्चीस परसेंट लोकल प्याज है, पिचहत्तर परसेंट जो है वो प्याजें हमारे पास महाराष्ट्र और खंडवा की है।
आपका परिचय।
मेरा नाम प्रदीप गुरु, सचिव आलू प्याज एसोसिएशन, चोइथराम मंडी।